हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? मैं आपके साथ जो टॉपिक आज डिस्कस करने वाला हूं, ये टॉपिक है रिट पिटिशन का टॉपिक। रिट पिटिशन के ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन में ना सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट में से एक है। Writ petition constitution of India के सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट में से एक है। जितने भी एग्जाम्स होते हैं जिसमें Constitution of India के ऊपर क्वेश्चन आता है, तो उसमें नॉर्मली ऐसा नहीं होता कि रिट पिटिशन के ऊपर क्वेश्चन ना आए, या मैं ये बोल सकता हूं कि article 32 के ऊपर क्वेश्चन ना आए। Article 32 जिसकी बात अभी हम लोग करने वाले हैं, वेल Constitution of India में हमें जो छह फंडामेंटल राइट्स मिले हुए हैं ना, उसमें से जो सिक्स्थ फंडामेंटल राइट है जो कि Article 32 में कवर होता है, which is all about constitutional remedies. ये रेमेडीज़ कब मिलती है? ये रेमेडीज़ तब मिलती है जब हमारे किसी फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन होता है। तो अगर इंडियन सिटीज़न का Constitution of India ने हम सबको फंडामेंटल राइट्स दिए हैं, फॉरेन सिटीजन के केस में क्या होगा उस बात को हम कभी अलग डिस्कस करेंगे। अभी ये डिस्कस कर लेते हैं कि what we can do अगर हमारे फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन होता है तो Constitution of India में उसके लिए क्या रेमेडी है। रेमेडी का नाम है रिट पिटिशन। रिट का मतलब क्या होता है, अब मैं आपको रिट का मतलब बताता हूं। रिट वर्ड का मतलब होता है कोई भी ऑर्डर और कमांड, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जो रिट वर्ड है उसका मीनिंग क्या है। तो इस वर्ड का मतलब जैसा कि मैंने आपको बताया, सो this means order और कमांड। जो रिटर्न ऑर्डर हो या रिटर्न कमांड हो, जो कौन देता है, so this order is basically given by the given by the high court और the supreme court of India. High court भी क्या कर सकते हैं, हाई कोर्ट भी ऑर्डर या कमांड दे सकते हैं रिट पिटिशन में, उसको भी अभी हम एक एक करके समझते हैं। नाउ अब देखो, मैंने आपसे एक आर्टिकल डिस्कस किया, article 32 of the constitution of India. दूसरा आर्टिकल मैं आपको एक और बताऊंगा जो कि आर्टिकल है Article 226। अभी हमें इन दोनों आर्टिकल्स में डिफरेंस भी देखना है, इनमें हमें डिफरेंस भी देखना है कि उसका डिफरेंस जानना बहुत इंटरेस्टिंग है। कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा आता है कि Article 226 of the Indian Constitution and Article 32 में क्या डिफरेंस है, तो इन डिफरेंस की भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं कि Article 32 में जो constitutional remedies गिवन है, अगर हमारे फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन होता है तो हम रिट पिटिशन फाइल कर सकते हैं। कहाँ फाइल करते हैं? या तो हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में। अब मैं आपको ये बता देता हूं कि नॉर्मली जब केस फाइल होता है कोई भी, तो वो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में फाइल होता है। हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में तो वो केस अपील में जाता है।
राइट right, तो नॉर्मली कोई केस, नॉर्मली मैं बात कर रहा हूँ या I can say generally कोई केस जो है वो डायरेक्टली हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाता, लेकिन रिट पिटिशन एक ऐसा टॉपिक है, एक ऐसा हथियार है, एक ऐसा वेपन है जिसमें कि पिटिशनर, जो रिट पिटिशन फाइल करता है ना, उसको बोलते हैं पिटिशनर, वो डायरेक्टली हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। तो उसके पास कौन-कौन सी रेमेडीज़ है उनको देखते हैं। देखो रेमेडी नंबर वन यानी कि रिट नंबर वन है habeas corpus, जिसके बारे में हम आज के वीडियो में डिस्कशन करेंगे। आज का वीडियो पूरा का पूरा होगा अबाउट habeas corpus. इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ habeas corpus के बारे में बात करने वाले हैं। आने वाले videos में मैं बात करूंगा बाकी writs की और उनको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सेकेंड रिट है मैंडमस की, दूसरी प्रोहिबिशन, थर्ड रिट है सर्शरेरी। मैं दोबारा बोल रहा हूँ सर्शरेरी। ये जो सर्शरेरी की रिट है इसको कई लोग सर्शरी भी बोलते हैं, तो अलग-अलग लोग इसका अलग-अलग तरीके से प्रोनाउंसमेंट करते हैं। And the last writ is quo warranto. तो इन सब के बारे में बात करेंगे, लेकिन आज के वीडियो में डिस्कस करना है हमें फर्स्ट जो हमारी रिट है that is habeas corpus. Habeas corpus की रिट पे आने से पहले मैं आपके साथ ज़रा ये तो डिस्कस कर लूँ कि Article 226 एंड Article 32 में क्या डिफरेंस है। Article 226 में रिट पिटिशन फाइल की जा सकती है हाई कोर्ट में, एंड Article 32 में writ petition can be filed in the Supreme Court of India. But the point is के डिफरेंस क्या है, तो ये देखो डिफरेंस क्या है, अभी हम डिफरेंस को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले देखो एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। आपने हमेशा ये सुना है, हमेशा ये सुना है, हमेशा ये पढ़ा है कि Supreme Court is more powerful than any high court in India. India में कोई भी ऐसा हाई कोर्ट नहीं है जो सुप्रीम कोर्ट से ज़्यादा पावरफुल हो। सुप्रीम कोर्ट का ऑब्वियसली सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन जो है वो ज़्यादा है हाई कोर्ट के कंपैरिजन में, और हाई कोर्ट जितने भी हैं इंडिया में वो सारे के सारे सबॉर्डिनेट हैं सुप्रीम कोर्ट के। लेकिन देखो ये एक ऐसा एक्सेप्शनल पॉइंट है जहां आपको ये सुनने को मिलेगा कि Article 226 में जो हाई कोर्ट के पास पावर्स हैं वो वाइडर हैं, सुप्रीम कोर्ट के पास लिमिटेड पावर्स हैं, और हाई कोर्ट की जो पावर है वो वाइडर है। अब हाई कोर्ट की पावर वाइडर कैसे है, इसके लिए यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल भी कोट किया है, अभी समझाता हूँ मैं आपको। देखो Article 32 ऑफ द Constitution जो है वो ये कहता है कि सुप्रीम कोर्ट में रिट पिटिशन सिर्फ तभी फाइल की जा सकती है अगर Constitution के पार्ट 3 में जो फंडामेंटल राइट्स गिवन है उनका वॉयलेशन हुआ हो।
Is that clear? अगर आपके फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन हुआ है तो आप सुप्रीम कोर्ट में रिट पिटिशन फाइल कर सकते हो। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट को ये लगता है कि आपके राइट का वॉयलेशन तो हुआ है but such right is not an fundamental right, वो राइट जो है वो फंडामेंटल राइट नहीं है, जिसको हिंदी में मौलिक अधिकार बोलते हैं, वो नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट उस रिट पिटिशन को एंटरटेन नहीं करता। तो सुप्रीम कोर्ट का यहाँ जो अथॉरिटी है सुप्रीम कोर्ट की, वो सिर्फ लिमिटेड है किस पे? वो लिमिटेड है कहाँ तक? वो लिमिटेड है हमारे फंडामेंटल राइट्स तक। लेकिन हाई कोर्ट को अगर ये लगता है कि फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन तो नहीं हुआ है, हाई कोर्ट के पास अगर रिट पिटिशन गई और अगर फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन नहीं हुआ लेकिन राइट्स का वॉयलेशन तो हो रहा है, राइट्स का वॉयलेशन तो हो रहा है, तो हाई कोर्ट वहाँ रेमेडी दे सकता है। सुप्रीम कोर्ट रेमेडी नहीं देता, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट रेमेडी नहीं देता अगर वो फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन वाला केस नहीं है। तो यहाँ एक एग्जाम्पल मैंने कोट किया है आपको समझाने के लिए कि देखो अगर स्टेट लेजिस्लेचर है, स्टेट गवर्नमेंट है और सेल्स टैक्स लगाया in contravention of article, right, उसमें क्या कर रहा है, वॉयलेशन कर रहा है। यहाँ पे article number, this is not 226, मैं आपको क्लियर कर दूं, स्टेट की साइड से कॉन्ट्रावेंशन हुआ है सेल्स टैक्स लगाने में, कॉन्स्टिट्यूशन के किसी दूसरे प्रोविजन का, मैंने लिखा ना यहाँ पे contravention of outside part 3 of the constitution, मतलब जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन किसी और प्रोविजन का वॉयलेशन हुआ है, तो उस केस में हाई कोर्ट जो है वो क्या कर सकता है, उस केस में हाई कोर्ट के पास ये अथॉरिटी है कि हाई कोर्ट रिट पिटिशन को एंटरटेन कर सकता है और रिलीफ ग्रांट कर सकता है। तो हम ये बोल सकते हैं सर कॉन्स्टिट्यूशन के किसी और पार्ट में कोई राइट गिवन है, कॉन्स्टिट्यूशन के बाकी पार्ट्स में कोई राइट गिवन है, उसका वॉयलेशन मान लो गवर्नमेंट ने कर दिया, तो फिर हाई कोर्ट उस रिट पिटिशन को एंटरटेन कर सकता है। Is that clear? Supreme court बोलेगा सिर्फ फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन हो तो मेरे पास में आना। हाई कोर्ट ने बोला डोंट वरी, फंडामेंटल राइट के अलावा किसी और पार्ट में जो राइट्स गिवन है कॉन्स्टिट्यूशन में उसका भी वॉयलेशन अगर हो रहा है तो आप हाई कोर्ट में आ सकते हो। मैं यहाँ एक बात आपको क्लियर कर दूँ कि इसका ये मतलब मत निकाल देना, इसका ये मतलब बिल्कुल मत निकाल देना कि सर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में, सेल ऑफ गुड्स एक्ट में, एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट में, right, foreign exchange management act में मेरे राइट का वॉयलेशन हो रहा है, मेरे साथ गलत हुआ है, तो मैं हाई कोर्ट में रिट पिटिशन फाइल कर दूं, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा बिल्कुल नहीं किया जा सकता। इस बात को ध्यान में रखना आप, ठीक है। सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन में ही पार्ट 3 के अलावा अगर कोई ऐसा प्रोविजन गवर्नमेंट ने बना दिया जो किसी दूसरे प्रोविजन का वॉयलेशन करता है, तब हम हाई कोर्ट में रिट पिटिशन फाइल कर सकते हैं। इसलिए मैं जानबूझकर इस प्रोविजन को बार-बार रिपीट करके आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अगला डिफरेंस देखो, अगला डिफरेंस है jurisdiction of Supreme Court and jurisdiction of high court. तो ये jurisdiction of the honourable Supreme Court and jurisdiction of respective high court, किसी भी स्टेट का हाई कोर्ट हो।
अगला जो डिफरेंस है वो डिफरेंस है जुरिस्डिक्शन का। अब जुरिस्डिक्शन का डिफरेंस क्या होता है ये समझिए। रिट पिटिशन किसके अगेंस्ट में फाइल की गई है? अगर रिट पिटिशन फाइल की गई है स्टेट गवर्नमेंट के अगेंस्ट में और स्टेट गवर्नमेंट उस केस में रिस्पोंडेंट है, आप पिटिशनर हैं, स्टेट गवर्नमेंट रिस्पोंडेंट है, तो स्टेट गवर्नमेंट जो है ना उसके खिलाफ केस कहां, उसके अगेंस्ट के writ petition, not case, writ petition कहां फाइल हो सकती है? रिट पिटिशन हाई कोर्ट में फाइल हो सकती है। तो हमें ये देखना है कि रिट पिटिशन जो हम फाइल कर रहे हैं किसके अगेंस्ट फाइल कर रहे हैं, ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जिसके अगेंस्ट में फाइल की जा रही है रिट पिटिशन, अगर वो स्टेट गवर्नमेंट के जुरिस्डिक्शन में आती है तो फिर हाई कोर्ट में रिट पिटिशन फाइल की जा सकती है, क्योंकि एक हाई कोर्ट का जुरिस्डिक्शन जो होता है ना वो सिर्फ उस स्टेट तक ही लिमिटेड होता है। अगर दो स्टेट्स के लिए एक हाई कोर्ट है तो फिर वो जुरिस्डिक्शन जो है वो अपने आप बढ़ गया। जैसे कि महाराष्ट्र एंड गोवा, तो वहाँ के लिए एक ही हाई कोर्ट है, तो आप मेरी बात का लिटरल मीनिंग मत निकालना। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट में रिट पिटिशन फाइल की जा सकती है ऑल ओवर इंडिया, क्योंकि ऑब्वियसली सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन जो है वो ज़्यादा बड़ा है। ठीक है, अभी जब मैं आपसे WRITS के बारे में और डिस्कशन करूंगा, जब मैं एक एक करके आपको सारी WRITS बताऊंगा ना, तब आपको समझ में आएगा कि जुरिस्डिक्शन जो है वो क्यों इंपॉर्टेंट है। तो उस बारे में भी हम लोग बात करेंगे नाउ। ठीक है, तो यहाँ हम आगे चलते हैं और अब habeas corpus जो हमारी फर्स्ट रिट है हम उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। देखो प्रॉब्लम क्या होती है कि मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स को ये पता होता है कि WRITS कितने तरह की होती है, WRITS के नाम पता होते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा WRITS के बारे में कोई भी नॉलेज उन्हें नहीं होती। ये एक मेजर कॉमन चीज़ है जो मैंने स्टूडेंट्स में ऑब्जर्व करी है। उन्हें पता ही नहीं होता कि high court and supreme court के जुरिस्डिक्शन में क्या डिफरेंस है, Article 226 को एंड Article 32 को हम कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हैं। इसलिए मैंने एक छोटी सी कोशिश की है कि सारी चीज़ें आपको क्लियर कर दूं, और इसलिए मैंने डिसाइड किया कि ये जो टॉपिक है इसको मैं पार्ट्स में बनाऊं और इसको पार्ट्स में बनाकर एक एक रिट का ना हम डिटेल में डिस्कशन करें ताकि उसके बाहर कोई क्वेश्चन ना आए। नाउ सबसे पहले habeas corpus का मतलब क्या होता है? habeas corpus को हिंदी में बोलते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण। मैं थोड़ी सी हिंदी यूज़ करने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आप लोगों को हिंदी में, जो लोग हिंदी में जाना चाहते हैं उन लोगों को भी ये बात समझ में आ जाए। तो जितने वर्ड्स मुझे हिंदी में आते हैं उतने वर्ड्स मैं हिंदी में बताने की पूरी कोशिश करूंगा। नाउ habeas corpus का मतलब होता है टू हैव द बॉडी, ये इसका लिटरल मीनिंग है। Habeas corpus is a literal Latin word है, लैटिन वर्ड है और इसका जो लिटरल मीनिंग है वो मैंने आपको बता दिया, टू हैव द बॉडी। इसका मैं थोड़ा सा और अगर एक्सप्लेन करके बताऊं तो इसका मतलब होता है to produce a person, court के सामने किसी पर्सन को प्रोड्यूस करना।
क्यों प्रोड्यूस करना? तो अब मैं आपको ये भी बताता हूँ कि उस पर्सन को प्रोड्यूस करने की ज़रूरत क्या पड़ी है। तो अब समझिए इस बात को भी। habeas corpus की रिट बेसिकली तब फाइल की जाती है जब किसी पर्सन को ना रॉन्गफुली डिटेन या रिस्ट्रेन कर रखा हो। अब आप बोलोगे सर रॉन्गफुली डिटेन करना क्या होता है? तो I am sure आपने कॉन्स्टिट्यूशन में जो फंडामेंटल राइट्स पढ़े हैं, आपने आर्टिकल 20 पढ़ा होगा, आर्टिकल 21 पढ़ा होगा एंड आर्टिकल 22 भी ज़रूर पढ़ा होगा आपने। तो कॉन्स्टिट्यूशन में एक आर्टिकल 21 है जिसमें आपको पता है, आप लोग सब जानते हैं कि आर्टिकल 21 में क्या लिखा हुआ है, जो पर्सनल लिबर्टी के बारे में लिखा हुआ है, और उसी के साथ साथ आर्टिकल 22 भी पढ़ा होगा आपने। जब हम ये पढ़ते हैं कि किसी पर्सन को अगर अरेस्ट किया जाता है तो पुलिस को उसकी ऑफिशियल एंट्री करनी होती है पुलिस स्टेशन में, और उस अरेस्टेड पर्सन को विद इन 24 आवर्स मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस करना होता है। तो पुलिस अगर किसी पर्सन को अरेस्ट करती है तो अरेस्टेड पर्सन के कुछ राइट्स होते हैं, उसे राइट, उसे अपने लॉयर से कंसल्ट करने का राइट होता है, उसके फैमिली मेम्बर्स को, रिलेटिव्स को इन्फॉर्म किया जाता है कि हमने इस पर्सन को अरेस्ट किया है। Is that clear? ये सारी बातें आपको ज़रूर पता होंगी। तो किसी भी पर्सन को इस तरीके से अरेस्ट नहीं किया जा सकता कि उसके बारे में किसी को कोई इन्फॉर्मेशन ही ना हो। और मान लो ऐसा अगर हो जाए तो किसी पर्सन को इलीगली अरेस्ट कर रखा है किसी गवर्नमेंट बॉडी ने, किसी भी अथॉरिटी ने, तो उस केस में क्या हो सकता है? विदाउट एनी जस्टिफिएबल ग्राउंड, कोई जस्टिफिएबल ग्राउंड नहीं है। Let's say for an example, एक एग्जांपल लेते हैं कि किसी, किसी गवर्नमेंट ऑफिशियल की, किसी पुलिस ऑफिसर की किसी पर्सन के साथ में आपसी दुश्मनी है, और वो जो पुलिस ऑफिशियल है वो अपनी पोस्ट का गलत फायदा उठाकर किसी पर्सन को without any valid justifiable reasonable ground उस पर्सन को अरेस्ट कर रखा है और उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। इस केस में वो पर्सन क्या कर सकता है? इमेजिन कीजिए। अच्छा, एक एग्जाम्पल और लेता हूं। किसी पर्सन को किसी दूसरे पर्सन ने, मतलब किसी इंडिविजुअल ने, यहां तो मैं बात कर रहा था, यहां तो मैं बात कर रहा था किसी पुलिस ऑफिशियल की। चलो हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, एग्जाम्पल थोड़ा सा और मॉडिफिकेशन कर लेते हैं कि गवर्नमेंट ने अरेस्ट कर रखा है, किसी गवर्नमेंट ने विदाउट एनी वैलिड ग्राउंड किसी पर्सन को, गवर्नमेंट के ऑर्डर्स हैं और गवर्नमेंट ने किसी पर्सन को अरेस्ट कर रखा है, रिस्ट्रेन कर रखा है, या किसी इंडिविजुअल ने किसी पर्सन को अपने पास कैद कर रखा है या रॉन्गफुली रिटेन कर रखा है, तो उस केस में वो पर्सन क्या कर सकता है? तो उस केस में उस पर्सन का जो फंडामेंटल राइट्स है ना, उनका वॉयलेशन हो रहा है। आर्टिकल 21 में जो उसके फंडामेंटल राइट्स हैं उसका वॉयलेशन हो रहा है। तो उस केस में वो पर्सन अगर एक पोस्ट कार्ड लिख कर भी समझ रहे हैं मेरी बात को? अगर एक पोस्ट कार्ड लिख कर भी, अगर वो पोस्ट कार्ड लिख सकता है तो, ये भी मैं आपको क्लियर कर दूं कि अगर पोस्ट कार्ड लिखना उसके लिए पॉसिबल है तो वो क्या कर सकता है, एक पोस्ट कार्ड के थ्रू अपनी बात हाई कोर्ट तक पहुंचा सकता है, सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा सकता है और ये बता सकता है कि सर मुझे रॉन्गफुली डिटेन कर रखा है। तो वो जो पोस्ट कार्ड में उसने अपनी बात लिखी, लेटर के थ्रू अपनी बात जो कम्युनिकेट करी ना, उसको भी कोर्ट रिट पिटिशन कंसीडर कर लेता है। Is that clear? उसको भी कोर्ट रिट पिटिशन कंसीडर कर लेता है। ऐसा कोर्ट ने, ऐसा जजमेंट्स में कई बार कहा गया है। ऐ-, ऐसे जजमेंट्स आ चुके हैं जिनमें कोर्ट ने ये बोल दिया कि अगर लेटर भी आ गया, पोस्ट कार्ड भी आ गया, तो उसे भी रिट पिटिशन मान लेंगे। और उसके बाद कोर्ट जो है ना, वो फिर कोर्ट उसके बाद में ऑर्डर इशू करेगा कि उस पर्सन को, जिस पर्सन का लेटर हमें मिला है या पोस्ट कार्ड हमें मिला है, उस पर्सन को कोर्ट के सामने प्रोड्यूस किया जाए और उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन कोर्ट के सामने रखी जाए। Is that clear? अब मैं आपको ये बताता हूं कि अगर वो पर्सन खुद रिट पिटिशन फाइल नहीं कर सकता, वो इस पोजीशन में नहीं है, तो क्या उसके बिहाफ पे कोई और फाइल कर सकता है? द आंसर इज येस, उसके बिहाफ पे कोई और भी फाइल कर सकता है। जैसे कि वाइफ जो है वो हस्बैंड के लिए रिट पिटिशन फाइल कर सकती है, राइट। एक वाइफ अगर किसी, किसी के हस्बैंड को डिटेन कर रखा है इलीगली, तो वाइफ जो है वो रिट पिटिशन फाइल कर सकती है। हस्बैंड वाइफ के लिए कर सकता है, ठीक है। फादर भी कर सकता है, मदर भी कर सकती है, और इवन ए फ्रेंड, अगर कोई फ्रेंड है तो वो भी रिट पिटिशन फाइल कर सकता है अपने दोस्त के लिए। उसके बाद कोर्ट क्या ऑर्डर देगा? उसके बाद कोर्ट ये ऑर्डर देगा कि उस पर्टिकुलर पर्सन को कोर्ट के सामने पेश किया जाए। तो कोर्ट यहाँ पे ऑर्डर इशू करता है, हाई कोर्ट यहाँ पे या सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे ऑर्डर इशू करता है गवर्नमेंट को, पुलिस ऑफिशियल्स को कि उस पर्टिकुलर पर्सन को कोर्ट के सामने प्रोड्यूस किया जाए। आपने शायद एक केस सुना होगा, वैसे जब भी बात आती है habeas corpus की तो केसेस के बारे में इतनी नॉलेज नहीं होती, तो I thought एक छोटा सा केस भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो आपने शायद सुना होगा भंवरी देवी का केस। भंवरी देवी का केस बहुत फेमस हुआ था क्योंकि ये बहुत कंट्रोवर्शियल केस था। बेसिकली भंवरी देवी जो थी वो राजस्थानी एल्बम्स में, राजस्थानी मूवीज़ में काम करती थी और वो एक्ट्रेस थी, मेडिकल प्रोफेशन से भी जुड़ी हुई थी और वो राजस्थानी मूवीज़ में काम करती थी। भंवरी देवी का कनेक्शन एक पॉलिटिशियन के साथ में था, ठीक है। और एक दिन भंवरी देवी जो थी वो गायब हो गई, मतलब उनके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं थी। तब भंवरी देवी के हस्बैंड ने राजस्थान हाई कोर्ट में habeas corpus की रिट पिटिशन फाइल की थी अपनी वाइफ के लिए। यहाँ हस्बैंड ने वाइफ के लिए habeas corpus की रिट पिटिशन फाइल की थी, जिसके बाद हाई कोर्ट ने पुलिस ऑफिशियल्स को ये ऑर्डर दिया। बाद में ये मैटर जो है वो सीबीआई को ट्रांसफ़र हुआ, जिसमें ये कहा गया कि भंवरी देवी के बारे में इंफॉर्मेशन लेकर आइए, लेकिन कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। बाद में पता लगा कि उनका मर्डर हो चुका था, right. So this is one of the example of habeas corpus. ये habeas corpus का छोटा सा एग्जाम्पल मैंने आपको दिया, अगर आप चाहो तो गूगल पे इस केस के बारे में पढ़ सकते हो। नाउ आगे बढ़ते हैं और अब ये डिस्कस करते हैं कि ये केस या रिट पिटिशन, मैं जहां जहां वर्ड बोलूं केस तो उसका मतलब रिट पिटिशन ही होगा, ठीक है। आप केस मत समझिएगा, उसको आप रिट पिटिशन आपको समझना है। अगर वो रिट पिटिशन फाइल हुई है स्टेट के अगेंस्ट में, हाँ हो सकती है रिट पिटिशन, और स्टेट के साथ साथ किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट भी रिट पिटिशन फाइल हो सकती है habeas corpus की। इस बात को ध्यान रखना, एनी अगेंस्ट एनी इंडिविजुअल। अगर आपको लगता है किसी इंडिविजुअल ने या जो रिट पिटिशन फाइल कर रहा है उसको लगता है कि मिस्टर एक्स ने किसी पर्सन को डिटेन कर रखा है जिससे आपका कोई कनेक्शन है, फ्रेंड है, फैमिली मेंबर है, तो मिस्टर एक्स जो है उसके अगेंस्ट भी रिट पिटिशन फाइल की जा सकती है। लेकिन एक बात याद रखना, habeas corpus की रिट पिटिशन जो होती है ये किसी पर्सन को बेल दिलाने के लिए नहीं होती। कोर्ट ने ऑर्डर दे रखा है, कोर्ट ने किसी पर्सन की 14 डेज की या 2 वीक्स की क्या दे रखी है, पुलिस कस्टडी दे रखी है, मान लो 7 डेज की दे रखी है। तो अगर कोर्ट ने पुलिस कस्टडी दे दी है या फिर कोई पर्सन जो है वो जुडिशियल कस्टडी में है, दोनों में डिफरेंस होता है, राइट, दोनों अलग अलग कॉन्सेप्ट है, judicial custody and police custody. तो जुडिशियल कस्टडी में भी है तो भी कोर्ट उस केस में habeas corpus की रिट पिटीशन एंटरटेन नहीं करता, क्योंकि एक लॉफुल प्रोसेस से उस पर्सन को अरेस्ट किया गया है, तो वहां habeas corpus की रिट पिटीशन को एंटरटेन कोर्ट नहीं करता। अगर कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया है कि उस पर्सन को कोर्ट के सामने प्रोड्यूस किया जाए और उस पर्सन को अगर कोर्ट के सामने प्रोड्यूस नहीं किया जाता तो उसे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट माना जाता है। आपने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के बारे में सुना होगा ना, ये वर्ड आपने कई बार सुना होगा, तो ये उसका एग्जाम्पल भी देख लो कि अगर कोर्ट ने बोल दिया कि मिस्टर एक्स को, मिस्टर वाई को कोर्ट के सामने प्रोड्यूस करना है क्योंकि उनके लिए habeas corpus की रिट आई है, तो उस पर्सन को प्रोड्यूस करना होगा, अदरवाइज उसे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कंसीडर किया जाता है। अब एक इंटरेस्टिंग बात और सुनो, national emergency article 359 of the Indian constitution. National emergency का पॉइंट मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट जो कॉन्स्टिट्यूशन में आया था, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट जो कॉन्स्टिट्यूशन में आया था, उस अमेंडमेंट से पहले इंडिया में ये प्रोविजन था कि नेशनल इमरजेंसी के केस में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने अगर आर्टिकल 359 में इमरजेंसी लगा दी है तो उस केस में ये जो रिट पिटिशन है habeas corpus की वो एंटरटेन कोर्ट नहीं करेगा, क्योंकि जो आपके फंडामेंटल राइट है वो सस्पेंड रहेंगे और आप habeas corpus की पिटिशन फाइल नहीं कर सकते। लेकिन जब forty fourth amendment of the constitution आया, उसमें फिर ये प्रोविजन इंट्रोड्यूस किया गया कि अगर नेशनल इमरजेंसी भी लगा दी गई है तो भी habeas corpus की रिट पिटिशन फाइल की जा सकती है। ऐसा प्रोविजन क्यों किया गया, ये जानने के लिए आपको जो इमरजेंसी लगी थी इंडिया में उसके बारे में आपको पढ़ना होगा, तब आपको समझ में आएगा कि फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट क्यों इंट्रोड्यूस किया गया था। बाकी मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, राइट। नाउ अब अगला जो लास्ट पॉइंट मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं habeas corpus का, दैट इज मॉनेटरी कॉम्पनसेशन। क्या habeas corpus में मॉनेटरी कॉम्पनसेशन मिल सकता है? अब पहला क्वेश्चन तो ये आता है कि मॉनेटरी कॉम्पनसेशन किसको मिलेगा, मॉनेटरी कॉम्पनसेशन किससे दिलवाया जाएगा? तो मॉनेटरी कॉम्पनसेशन मिल सकता है उस पर्सन को जिस पर्सन को डिटेन किया गया था, उस पर्सन को मॉनेटरी कॉम्पनसेशन मिल सकता है। लेकिन habeas corpus की रिट मॉनेटरी कॉम्पनसेशन लेने के लिए फाइल नहीं की जाती। ये रिट तो उस पर्सन को इलीगल, जो उसको डिटेन कर रखा है इलीगली, उससे फ्री करवाने के लिए की जाती है। नाउ मॉनेटरी कॉम्पनसेशन देना या ना देना, या कितना मॉनेटरी कॉम्पनसेशन जो है वो कोर्ट दिलवाएगा, ये कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है। किससे दिलवाएगा ये भी डिपेंड करता है, ये भी डिपेंड करता है रिस्पोंडेंट के ऊपर, नेचर ऑफ ऑफेंस के ऊपर, राइट। तो उसके अकॉर्डिंग कोर्ट जो है वो habeas corpus के केस में जो है मॉनेटरी कॉम्पनसेशन भी ग्रांट कर सकता है। इज़ दैट क्लियर? समझ में आया सब कुछ? ये मैंने आपके साथ सिर्फ दस पॉइंट डिस्कस किए habeas corpus की, और इन दस पॉइंट्स में मैंने आपको पूरी समरी बता दी इस रिट पिटीशन की। अगर अब एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है या किसी वाइवा में या कहीं भी आपसे इस रिट के बारे में कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आई एम वेरी श्योर कि आप बहुत ही कॉन्फिडेंट से इसका आंसर कर पाओगे। तो छोटी सी कोशिश थी मेरी तरफ से ये आप लोगों को पहली रिट एक्सप्लेन करने की। बची हुई जो चार रिट है उन्हें मैं आगे के videos में डिस्कस करूंगा। So that's it from my side. अगर आप मुझसे कुछ और क्वेश्चन करना चाहते हैं, कुछ और videos चाहते हैं, मुझसे जुड़ना चाहते हैं, तो आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। इंस्टाग्राम का मेरा हैंडल है संयोग व्यास। आपको सिर्फ संयोग व्यास टाइप करना है और इंस्टाग्राम पे मैं आपको मिल जाऊंगा। वहाँ इंस्टाग्राम पे आकर आप मुझसे अगर कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं या अगर आप चाहते हैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं, तो वहाँ आप मुझे अपनी रिक्वेस्ट दे सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ जो कि कहीं ना कहीं लॉ का एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। So thank you so much, stay connected, God bless you all.